दोस्तों, बारिश की बूंदें भले ही छोटी हों, लेकिन उनका लगातार बरसना बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है। वैसे ही हमारे छोटे छोटे प्रयास भी ज़िंदगी में बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज है तीन अगस्त और जितने भी करंट अफेयर्स क्वेश्चन बने इस वीडियो में हम देखेंगे। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट देखेंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो क्लास में आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की pdf फाइल आप वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उसमें क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, मैं Unacademy पर भी पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें Unacademy फॉलो कर सकते हैं, या फिर मैं अपने Unacademy की प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा, उसमें क्लिक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे हमारे द्वारा बनाए गए बहुत सारे कोर्सेज़ को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं, तो फॉलो ज़रूर कर लें। दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखिएगा, एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है सारे गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, किस भारतीय मूल को प्रतिष्ठित फील्ड पदक प्राप्त हुआ है, जिसे गणित के नोबेल पुरस्कार के रूप में भी जाना जाता है? दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अक्षय वेंकटेश को। ठीक है, देखिए दोस्तों, अक्षय वेंकटेश एक प्रसिद्ध भारतीय ऑस्ट्रेलियाई गणितज्ञ हैं और गणित के प्रतिष्ठित फील्ड पदक के चार विजेताओं में से एक हैं। आपको बता दें दोस्तों, गणित के लिए नोबेल पुरस्कार के रूप में भी जाना जाता है इसको। और ये जो है दोस्तों अक्षय वेंकटेश, ये नई दिल्ली में इनका जन्म हुआ था, छत्तीस वर्ष के हैं, जो वर्तमान में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं और इन्होंने गणित विषयों के असाधारण रूप में विस्तृत श्रृंखला में अपने गहन योगदान के लिए फील्ड मेडल इनको प्राप्त हुआ है। दोस्तों, आपको बता दें इस फील्ड मेडल के बारे में, जो दोस्तों ये फील्ड पदक है चालीस वर्ष से कम आयु के सबसे जो तो आशाजनक गणितज्ञ को हर चार वर्ष में सम्मानित किया जाता है। ठीक है, और इसका दोस्तों पुरस्कार का उद्घाटन जो तो कनाडा के गणितज्ञ जॉन चार्ल्स फील्ड के अनुरोध पर उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था। कब हुआ था? नाइनटीन थर्टी टू में, जिन्होंने टोरंटो में नाइनटीन ट्वेंटी फोर में गणित कांग्रेस की भूमिका निभाई थी। ठीक है, वहीं बात करें दोस्तों यहाँ पे आचार्य विनोबा भावे जी की, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है इनसे। तो आपको बता दें दोस्तों, आचार्य विनोबा भावे को मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले प्रथम भारतीय थे। क्वेश्चन पूछा जाता है मैग्सेसे अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? आचार्य विनोबा भावे। यहाँ पे बात दोस्तों मैग्सेसे अवार्ड की हो रही, तो अभी रिसेंटली हाल ही में रेमन मैग्सेसे अवार्ड दो हज़ार अठारह प्रदान हुई, जिसमें दो भारतीयों को मिला है। आप सबको पता होगा, नहीं पता तो एक बार फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ। दोस्तों, जो मिला है भरत वाटवानी और सोनम वांगचुक को मिला है ये। रेमन मैग्सेसे के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, क्योंकि ये अभी हाल ही में मिला है तो पूछा जा सकता है क्वेश्चन। इस पुरस्कार की स्थापना हुई थी नाइनटीन फिफ्टी सेवन में, स्थापना हुआ था, इसका स्थापना देश था फिलीपींस, इसको स्थापित किया था। ठीक है, और ये छः श्रेणियों में दिया जाता है। तो अभी हाल ही में किसको दिया गया है? भरत वाटवानी और सोनम वांगचुक को, ये आपको याद रखना है। वही बात करें डॉक्टर नागेंद्र सिंह की दोस्तों, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन थे? प्रथम भारतीय न्यायाधीश अध्यक्ष कौन थे? वो थे डॉक्टर नागेंद्र सिंह। ठीक है, वहीं बात करें दोस्तों ए आर रहमान जी की, तो ए आर रहमान जी दोस्तों जो है तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय थे। गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? ए आर रहमान जी। ठीक है, तो किस भारतीय मूल को प्रतिष्ठित फील्ड पदक यानी फील्ड मेडल प्राप्त हुआ है? तो ये गणित के जिससे नोबेल पुरस्कार के रूप में जाना जाता है, तो ये है दोस्तों अक्षय वेंकटेश जी, जो कि नई दिल्ली के हैं और ये भारतीय ऑस्ट्रेलियाई भारतीय मूल के हैं ये अक्षय वेंकटेश जी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दोस्तों यदि आप हमारे pdf फाइल पूरे एक मंथ की एक साथ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आपको पूरे महीने भर का pdf फाइल, उसके अलावा और बहुत सारे नोट्स मिल जाएंगे। आप हमें फेसबुक पेज पे ज़रूर फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे आपको बहुत सारे नोट्स मिलते हैं। आप चाहे तो देख लीजिए पेज सर्च करके, Online Study Point ऑफिशियल, ये पे आप अपने एप्लीकेशन में सर्च करिएगा, वहाँ पे आपको फेसबुक पेज मिल जाएगा। वहाँ पे फेसबुक पेज ज़रूर लाइक कर लीजिए। साथ ही यदि आपको कुछ भी सवाल सुझाव डाउट्स हैं तो आप हमें Instagram पे फॉलो कर लीजिए। Instagram पे Online Study Point के नाम से आईडी, आप उसमें सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। साथ ही सारे जो है तो सोशल नेटवर्किंग सोशल साइट्स की मेरे लिंक मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारत सरकार ने किस देश के साथ सतत शहरी विकास हेतु समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जर्मनी के साथ, ठीक है, जर्मनी। देखिए दोस्तों, भारत और जर्मनी ने वित्तीय और तकनीकी सहयोग हेतु समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं और इस समझौते में दोस्तों शहरी विकास पर प्रमुखता से जोर दिया गया है, ठीक है। दोस्तों बात करें जर्मनी की, तो जर्मनी से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। एक क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि आपातकालीन उपबंध किस देश से लिया गया है। जो भारतीय संविधान का आपातकालीन उपबंध है दोस्तों वो किस संविधान से लिया गया है? तो वो लिया गया दोस्तों जर्मनी के वीमर संविधान से, ठीक है। बात करें जर्मनी की दोस्तों तो राजधानी यहाँ की कैपिटल है बर्लिन और यहाँ की जो चांसलर है दोस्तों वो है एंजेला मार्केल जी। कौन है चांसलर? एंजेला मार्केल जी। ये बहुत बार पूछा जाता है कि जर्मनी की चांसलर कौन है, तो वो है एंजेला मार्केल जी, तो आपको याद रखना है, ठीक है। और आपातकालीन उपबंध याद करना है। बात करें दोस्तों फ्रांस की, तो फ्रांस से रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपको बता देता हूँ जो एग्जाम में पूछा जाता है। सबसे पहले बेसिक क्वेश्चन, फ्रांस की राजधानी है पेरिस और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो है इमैनुअल मैक्रोन, ठीक है। और फ्रांस की संसद का नाम है दोस्तों नेशनल असेंबली, करेंसी है यूरो, राष्ट्रीय चिन्ह है फ्रांस का लिली और विश्व की जन्नत फ्रांस की जो कैपिटल है पेरिस को कहा जाता है, ठीक है। विश्व की जन्नत फ्रांस की कैपिटल पेरिस को कहा जाता है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सुन लीजिए जो संविधान से पूछा जाता है, गणतंत्र प्रणाली और तथा प्रस्तावना की स्वतंत्रता, समानता, बंधुता का जो आदर्श है ये कहाँ से लिए गए हैं? फ्रांस के संविधान से लिए गए हैं। कहाँ से? फ्रांस से लिए गए हैं। गणतंत्र प्रणाली और प्रस्तावना में जो स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुता है कहाँ से लिए गए? फ्रांस से, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। बात करें दोस्तों इसराइल की, तो इसराइल की राजधानी दोस्तों वो है यरूशलेम और यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर है काफ़ी चर्चित रहते हैं, तो प्राइम मिनिस्टर आपको यहाँ पे जरूर याद रखना है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू, ठीक है। दोस्तों बात करें लेबनान की, तो यहाँ की कैपिटल है बेरूत और यहाँ पे जो राष्ट्रपति हैं वो है मिशेल सुलेमान और पीएम है साद हरीरी, ठीक है, राष्ट्रपति मिशेल सुलेमान। और दोस्तों ये जो देश है पश्चिमी एशिया में भूमध्य सागर के पूर्वी तट पर स्थित है, ठीक है।
तो भारत सरकार ने किस देश के साथ सतत शहरी विकास हेतु समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ये किए हैं दोस्तों जर्मनी के साथ, ठीक है। तो इतने सारे क्वेश्चन, इतने सारे फैक्ट आपको इस क्वेश्चन से मिल जाते हैं, तो अपने नोट्स में ज़रूर करिएगा नोट डाउन और आप रिवाइज जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन है दोस्तों, द्वीप समूह के विकास के लिए निवेशकों के सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? दोस्तों द्वीप समूह के विकास के लिए निवेशकों के सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? ये करेगा दोस्तों नीति आयोग, ठीक है। देखिए दोस्तों नीति आयोग द्वीप समूह के विकास के लिए, समग्र विकास के लिए प्रवासी भारतीय केंद्रों में निवेशकों के सम्मेलन की मेजबानी करेगा। और इस सम्मेलन का उद्घाटन दोस्तों नीति आयोग के जो सीईओ हैं वर्तमान में, chief executive officer Amitabh Kant करेंगे। और आपको बता दें कि यह अंडमान और निकोबार और लक्षद्वीपों में पारिस्थितिक पर्यटन परियोजनाओं के सतत विकास के लिए निवेश आकर्षित करेगा। दोस्तों नीति आयोग के बारे में जान लेते हैं, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है नीति आयोग से रिलेटेड। नीति आयोग की स्थापना हुई थी दोस्तों एक जनवरी 2015 को मोदी जी ने इसकी घोषणा की थी। और आपको बता दें इसका फुल फॉर्म है national institution for transforming India. क्या है full form? National institute for transforming India है। आपको बता दें कि यह नया आयोग केंद्र तथा राज्य सरकारों के लिए थिंक टैंक का कार्य करेगा। इससे पहले नीति आयोग को योजना आयोग जाना जाता था, पर एक जनवरी 2015 से इसका नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया है। आपको बता दें दोस्तों कि यह जो है तो इसकी भूमिका क्या है, तो नीति आयोग की मुख्य भूमिका दोस्तों राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व के विभिन्न नीतिगत मुद्दों पर केंद्र तथा राज्य सरकारों को जरूरी रणनीतिक तथा तकनीकी परामर्श देने की होगी, ठीक है। दोस्तों नीति आयोग के जो वर्तमान में चेयरमैन है वो होते हैं भारत के प्रधानमंत्री पदेन चेयरमैन नरेंद्र मोदी जी हैं। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है वाइस चेयरमैन कौन है नीति आयोग के वर्तमान, तो वो है राजीव कुमार, आपको बिल्कुल याद रखना है। और वर्तमान सीईओ कौन है नीति आयोग के? अमिताभ कांत है। कौन है सीईओ? अमिताभ कांत है, ठीक है। और दोस्तों योजना आयोग के बारे में तो आपको बता दिया था कि योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई थी। बात करें यहाँ पे वित्त आयोग की, दोस्तों वित्त आयोग से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो वित्त आयोग दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को। कब हुई थी? बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को। आपको बता देंगे दोस्तों वित्त आयोग जो है तो संविधान के, भारतीय संविधान के आर्टिकल 280 में वित्त आयोग का प्रावधान किया गया है। तो क्वेश्चन पूछ लिया था कि वित्त आयोग भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में वित्त आयोग का प्रावधान किया? दो सौ अस्सी में। इसका गठन जो है दोस्तों एक अध्यक्ष तथा चार सदस्यों से मिलकर होता है। और इसकी नियुक्ति दोस्तों भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति पाँच वर्ष के लिए होती है। अब यहाँ पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछ लिया जाता है, बार बार पूछा जाता है एग्जाम्स में, कि नीति जो वित्त आयोग के पंद्रहवें वित्त अध्यक्ष हैं वो कौन है? तो वित्त आयोग के पंद्रहवें अध्यक्ष हैं दोस्तों वो हैं एन के सिंह। एन के सिंह है वित्त आयोग के फिफ्टींथ नंबर के अध्यक्ष, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल याद कर लेना है। तो द्वीप समूह के विकास के लिए निवेशकों के सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? ये करेगा दोस्तों नीति आयोग, ठीक है, national institution for transforming India. चलिए क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस देश की संसद ने विवादास्पद शरण और अप्रवासन विधेयक पर हस्ताक्षर किए हैं?
तो हाल ही में फ्रांस ने दोस्तों विवादास्पद शरण और अप्रवासन विधेयक पर हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों, फ्रांस की संसद ने कानून में एक विवादास्पद शरण और अप्रवासन विधेयक पर हस्ताक्षर किए हैं और इस विधेयक को फ्रांस में प्रवेश करने के बाद मौजूदा 120 दिनों से 90 दिनों तक अधिकतम सक्रियता समय काटने से आश्रय प्रक्रियाओं में तेजी लाने के लिए डिजाइन किया गया है। ठीक है, फ्रांस के बारे में आपको बता चुका हूँ, एक बार फिर जान लीजिए। फ्रांस के राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रों, राजधानी है पेरिस और प्रधानमंत्री हैं यहाँ के एडवर्ड फिलिप। कौन है पीएम? एडवर्ड फिलिप और करेंसी है यूरो। ठीक है, तो हाल ही में किस देश की संसद ने विवादास्पद शरण और अप्रवासन विधेयक पर हस्ताक्षर किए हैं? फ्रांस ने। थोड़ा सा जापान के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। जापान की राजधानी है दोस्तों टोक्यो है। जापान के वर्तमान टाइम पे प्राइम मिनिस्टर हैं शिंजो आबे हैं। जापान को उगते सूर्य का देश कहा जाता है। ठीक है, सूर्योदय का देश कहा जाता है। और दोस्तों सर्वाधिक आबादी वाला नगर है जापान। और जापान की संसद का नाम है डायट और यहाँ की जो गुप्त गुप्तचर संस्था है वो है नाइचो। ठीक है, गुप्त जैसे भारत की सीबीआई हो गई, रॉ हो गई, आईबी हो गई, उसी जापान की गुप्तचर संस्था है नाइचो है। ठीक है, और वर्तमान टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? वो है शिंजो आबे। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अगस्त 2018 में कितने सांसदों को उत्कृष्ट सांसद पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आएगा पाँच, यानी ऑप्शन डी राइट है। ठीक है, देखिए दोस्तों, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने पाँच सांसदों को उत्कृष्ट सांसद पुरस्कार से सम्मानित किया है। आपको बता दें कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने बीजेडी सांसद भर्तृहरि महताब को 2017 का उत्कृष्ट सांसद पुरस्कार से सम्मानित किया है। तो 2017 को उत्कृष्ट सांसद पुरस्कार किसको सम्मानित किया गया? भर्तृहरि महताब को। वहीं 2016 के उत्कृष्ट सांसद पुरस्कार से टीएमसी सांसद दिनेश त्रिवेदी जी को सम्मानित किया गया है। ठीक है, दिनेश त्रिवेदी जी को। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने अगस्त 2018 में कितने सांसदों को उत्कृष्ट सांसद पुरस्कार सम्मानित किया है? ये किया दोस्तों पाँच सांसदों को। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस राज्य में ऑनलाइन ओवर ऑनलाइन आवर सेवा पोर्टल लॉन्च किया गया है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी छत्तीसगढ़ में। ठीक है, देखिए दोस्तों, छत्तीसगढ़ में ऑनलाइन आवर सेवा पोर्टल लॉन्च किया गया है और ये किससे संबंधित है तो जान लीजिए। यह पेंशन भोगियों को ऑनलाइन पेंशन और भुगतान से संबंधित सभी जानकारी उपलब्ध होगी। इसमें क्या जानकारी उपलब्ध होगी? पेंशन भोगियों को ऑनलाइन पेंशन और भुगतान से संबंधित सभी जानकारियाँ उपलब्ध होंगी। तो हाल ही में किस राज्य में ऑनलाइन आवर सेवा का पोर्टल का लॉन्च किया गया? ये किया गया है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने। छत्तीसगढ़ की राजधानी है नया रायपुर। वर्तमान जो चीफ मिनिस्टर है सीएम है और रमन सिंह। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान लोक सेवा आयोग के चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी R R P S C Rajasthan public service commission के चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया दोस्तों दीपक उप्रेती को। किसको? दीपक उप्रेती को। देखिए दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग के चेयरमैन के रूप में दीपक उप्रेती को नियुक्त किया गया है। और ये बता दें कि दीपक उप्रेती दोस्तों दोस्तों 1986 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं, उन्नीस सौ छियासी बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी दीपक उप्रेती। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में किस भर्ती बोर्ड के पुनर्गठन को मंजूरी दे दी है? दोस्तों केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में कृषि वैज्ञानिक भर्ती बोर्ड के पुनर्गठन को मंजूरी दे दी है। ठीक है, देखिए दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जो है तो कृषि वैज्ञानिक भर्ती बोर्ड के पुनर्गठन को मंजूरी दे दी है। तो ऑप्शन भी राइट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस देश में भारी विरोध प्रदर्शनों के बीच सार्वजनिक स्थानों पर जो है तो बुर्का समेत पूरा चेहरा ढकने वाले कपड़ों पर पाबंदी का कानून एक अगस्त दो हज़ार अठारह से लागू हो गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी डेनमार्क। देखिए दोस्तों डेनमार्क में भारी विरोध प्रदर्शनों के बीच सार्वजनिक स्थानों पर बुर्का समेत पूरा चेहरा ढकने वाले कपड़ों पर पाबंदी का कानून एक अगस्त दो हज़ार अठारह से लागू हो गया है। तो डेनमार्क में दोस्तों भारी विरोध प्रदर्शनों के बीच सार्वजनिक स्थानों पर बुर्का समेत पूरा चेहरा ढकने वाले कपड़ों पर पाबंदी का कानून एक अगस्त दो हज़ार अठारह से लागू हो गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्रीय कैबिनेट ने सरकारी बीमा कंपनी एलआईसी को सार्वजनिक क्षेत्र में किस बैंक में 51% तक हिस्सेदारी खरीदने को मंजूरी दे दी है? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए आईडीबीआई बैंक। देखिए दोस्तों केंद्रीय कैबिनेट ने सरकारी बीमा कंपनी एलआईसी को सार्वजनिक क्षेत्र के आईडीबीआई बैंक में 51% तक हिस्सेदारी खरीदने की मंजूरी दे दी है, जिससे इस बैंक में सरकारी हिस्सेदारी घटकर करीब 45% रह जाएगी। इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन है आईडीबीआई बैंक। ठीक है, अब देख लेते हैं दोस्तों कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, प्रथम नेपाल भारत थिंक टैंक शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी काठमांडू में। तो लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल, आज का क्वेश्चन क्या है। आज का क्वेश्चन दोस्तों है चौबीसवां राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार किसे मिलेगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं। आपको राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना दोस्तों। दोस्तों प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा आप लोग मेरे साथ, आपके साथ मैं इतना जो है तो एक्टिव रहता हूँ, डेली वीडियोज़ लेकर आता हूँ, आप लोग कमेंट करने में कंजूसी करते हैं। ठीक है, और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक करके जरूर जाइएगा। आज टारगेट रखते हैं दोस्तों दस हज़ार लाइक्स का, तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए लाइक करके जाइएगा। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा दोस्तों, हौसला बढ़ाने के लिए। ठीक है, वीडियो कैसा लगा। साथ ही साथ आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल फॉलो कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको नोट्स वगैरह सब मिलते रहें, अपडेट्स मिलते रहें। ठीक है, तो आपका दिन शुभ हो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।